हेलो स्टूडेंट्स, मैं भूपेश कुमार स्वागत करता हूं आपका अपना यूट्यूब चैनल ऑनलाइन क्लासेस में। चलिए आज Class 10th का जो है मैथ का नेक्स्ट वीडियो लेकर आ चुके हैं, जो प्रश्नावली 5.3 का ही है नेक्स्ट पार्ट। तो आज जो हम बताने वाले हैं वो चौथा नंबर प्रश्न बताने वाले हैं। इससे पहले वाले यदि आप लोग नहीं देखे होंगे तो मेरे यूट्यूब चैनल में जा कर के उसको शुरू से अंत तक देख लीजिए लीजिएगा। और हम बार बार बोलते हैं कि उसका आप जो है एक नोट्स बना लीजिए ताकि आप लोगों को आगे चल कर के एग्जाम में आसानी हो। तो चलिए चौथा नंबर प्रश्न चलते हैं, प्रश्नावली 5.3 का है। तो यह कह रहा है कि 636 योग प्राप्त करने के लिए ए पी 9, 17, 25 के कितने पद लेने चाहिए। तो देखिए इसमें कह रहा है कि 636 योग प्राप्त करने के लिए ए पी जो है, ए पी मतलब क्या होता है, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन होता है, जिसको बोलते हैं हिंदी में समांतर श्रेणी। तो समांतर श्रेणी में 9, 17, 25 के हम कितने पद लेंगे कि हमको 636 प्राप्त हो। तो देखिए 636 योग प्राप्त हो यानी कि हमको जो दिया है उसको लिख लेते हैं। सबसे पहले जो दिया है उसको लिख लेते हैं। तो क्या दिया है, तो 636 योग प्राप्त करना है, यानी कि एस एन बराबर कितना लाना है, 636। योग मतलब एन पदों का योग, यानी कि मतलब 636 दिया है। तो एन पदों का योग का सूत्र होता है एस एन, यानी एस एन दिया है कितना, 636। यदि बोलता है कि 636 योग नहीं, 636 आने के लिए सिर्फ बोलता है, योग नहीं बोलता, तो ए एन लिखते हैं, यानी 636 कौन सा पद होगा तो हम ए एन लिखते हैं। लेकिन यहाँ पे 636 योग जब बोलते तो योग बोले तो हमेशा एस एन लिखते हैं, याद रखिएगा जब भी योग बोले तो हमेशा एस एन लिखते हैं। उसके बाद जो है और क्या क्या दिया है, तो प्रथम पद दिया है। प्रथम पद देखिए हमारा क्या है, तो प्रथम पद जो है ए बराबर पहला पद 9 है। उसके बाद जो है सार्व अंतर देखेंगे तो डी बराबर होता है सार्व अंतर। तो सार्व अंतर निकालने के लिए A two minus A one करते हैं। तो A two minus A one जब किए तो ए टू कितना है, तो 17 है, और ए वन कितना है, 9 है। 17 में से 9 घटा 8 हुआ। अब देखिए इसका बोला कितने पद लेने चाहिए, यानी पदों की संख्या ज्ञात करना है। तो पदों की संख्या को हम एन से सूचित करते हैं, इसलिए हमको यानी कि जो है वही ज्ञात करना है, यानी पद ज्ञात करना है। तो पद को हम क्या से सूचित करते हैं, एन से। तो समझ गए आप लोग। इतना जब हमको मालूम है और यह ज्ञात करना है तो हम खुद देख लेंगे कि यह किसमें आता है। तो देखते हैं कि इसमें हम बार बार बताए हैं कि जो दिया रहता है उसमें हम देखते हैं किसका सूत्र बन रहा है और किसका सूत्र नहीं बन रहा है। तो इसमें एस एन का देख रहे हैं तो एस एन का सूत्र होता है, ए का देखेंगे तो ए का सूत्र नहीं होता है। इसलिए हम जो हो दिया रहता है उसका यदि सूत्र होता है तो डायरेक्टली हम उसका सूत्र डायरेक्टली प्रयोग कर लेते हैं। तो एस एन बराबर जो दिया है कितना दिया है, 636, इसको हम आगे बढ़ाएंगे। तो देखिए सूत्र से हम बार बार बताए हैं कि एस एन का सूत्र क्या होता है, तो एस एन बराबर क्या होता है, एन बटा टू कोष्ट में Two A plus N minus one into D होता है। और एक होता है एन बटा टू कोष्ट में ए प्लस एल होता है, लेकिन हम वह सूत्र यहाँ पे प्रयोग नहीं करेंगे क्योंकि हमको यहाँ पे डी मालूम है और ए मालूम है और एन ज्ञात करना है। इसीलिए देखिए ए मालूम है, डी मालूम है तो एन आसानी से ज्ञात हो जाएगी। लेकिन वही हमको अंतिमवा पद दिया रहता और एन ज्ञात करना रहता तो हम एन बटा टू कोष्ट में ए एल लिखते हैं। आप लोग समझ गए कि हम एन बटा टू कोष्ट में ए वाला two A plus N minus one D कब, यानी अभी क्यों किए, क्योंकि यहाँ पे ए और डी मालूम था इसलिए। यदि अंतिमवा पद मालूम रहता तो एन बटा टू कोष्ट में ए प्लस एल वाला करते। इसमें बस तीन ही सूत्र है, हम बतेबे किए हैं। एक ए एन बराबर A plus N minus one D वाला होता है, यानी कि एनवा पद का, एक एन पदों का योग का दो सूत्र होते हैं, एक एन बटा टू कोष्ट में two A plus N minus one D और एक होता है एन बटा टू कोष्ट में ए प्लस एल होता है। यही तीनों सूत्र से टोटल क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। और डी तो निकालने आता ही आप लोगों को है, A two minus A one है, दूसरा में से पहला घटा लेते हैं। अब देखिए इसके आगे बढ़ते हैं, हमको जो दिया उसको लिख लेते हैं। देखिए ये सूत्र है एस एन बराबर क्या है, एन बटा टू कोष्ट में two A plus N minus one D, तो हम एस एन यहाँ पे रख दिए। एस एन के जगह कितना रख दिए, एन बटा टू कोष्ट में two A plus N minus one D, क्योंकि एस एन का सूत्र क्या होता है, एन बटा टू कोष्ट में two A plus N minus one D, तो उसके जगह हम इतना रख दिए, बराबर छः सौ छत्तीस है तो बराबर छः सौ छत्तीस कर दिए। अब देखिए इसमें जो दिया उसका मान रख लेते हैं, एन तो नहीं दिया है लेकिन ए दिया है, ए के जगह नौ दिया है तो नौ रख दिए, एन के जगह कुछ नहीं दिया है। और डी के जगह कितना दिया है, तो डी के जगह हमारा दिया आठ दिया है तो आठ रख दिए, बराबर छः सौ छत्तीस हो गया। अब देखिए इसको हम आगे हल करेंगे तो एन बटा टू आगे क्या यहाँ पे होगा, तो दो नौ अठारह प्लस आठ से जब गुना किया तो आठ एन, और आठ से इसमें किया तो आठ बराबर छः सौ छत्तीस हुआ। अब देखिए हम क्या करेंगे इसको, तो आगे जो है हम देखिए ये दो गुना में है, इधर आया तो भाग में, सॉरी इधर भाग में है, इधर आया तो गुना में, यानी नीचे है बराबर के इधर आएगा तो ऊपर चल जाता है, यदि ऊपर रहता तो नीचे चल जाता। तो नीचे यहाँ दो है इसलिए दो नीचे है तो ऊपर चल जाएगा, यानी गुना में चल जाएगा। तो एन कोष्ट में देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो अठारह में से आठ घटा दस प्लस आठ एन हो जाएगा। अब बराबर यहाँ छः सौ छत्तीस गुने दो, तो छः सौ छत्तीस गुने दो आप समझ ही रहे हैं कितना हो जाएगा, तो आप लोग इसको गुना कर लीजिएगा। देखिए आगे बताते हैं इसको, तो इसको आगे बस उसका सरल कर लेते हैं। एन से किए तो देखिए इसमें हम एन से किए तो दस एन हो गया, और एन से इसमें किया तो आठ एन स्क्वायर हो गया, बराबर छः सौ छत्तीस से किया तो दो छः का बारह, दो तीन छः एक सात और दो छः का बारह, अब देखिए आठ एन स्क्वायर प्लस दस एन प्लस बारह सौ बहत्तर इधर आया तो माइनस बारह सौ बहत्तर बराबर ज़ीरो हो गया। अब देखिए यहाँ पे सब कितना के पहाड़ा में आता है, दो के पहाड़ा में आता है, इसलिए दो कॉमन निकाल दिए। तो यहाँ दो सौ का आठ चार बचा, यहाँ दो बचे दस, और यहाँ दो छः का बारह, यहाँ छः सौ छत्तीस ही रह गया। अब देखिए हम क्या करेंगे, दो गुना में इधर आए तो भाग में, तो जीरो के भाग में तो जीरो ही हो जाएगा, इसलिए इसको छोड़ देंगे। केवल क्या बचा मेरा, चार एन स्क्वायर प्लस पाँच एन माइनस छः सौ छत्तीस बराबर जीरो। अब इसको हम गुणनखंड कर लेंगे। गुणनखंड करेंगे तो देखिए गुणनखंड करने का नियम होता है ए गुने सी करते हैं, तो ए के जगह चार है और सी के जगह छः सौ छत्तीस है। इसको जब गुना किया तो चार छः चौबीस, चार तीन बारह, दो चौदह, और चार छः चौबीस एक पच्चीस, यानी पच्चीस सौ चौवालीस को तोड़ करके हमको पाँच एन लाना है। तो इसको तोड़े बारह दूना चौबीस, दो दूना चार, दो दूना चार, दो छः का बारह, दो एकम दो, दो एकम दो। अब देखिए हम क्या करेंगे आगे, सॉरी यहाँ पे देखिए दो एकम दो, दो दूना चार हासिल एक तो दो सते चौदह हो गया, यानी बारह सौ बहत्तर होगा। तभी तो सोचे फिर यहाँ तभी छः सौ छत्तीस ही आना चाहिए, इतना ही छः सौ छत्तीस। उसके बाद फिर किए तो स, दो बार में जाएगा तो दो तिया छः, दो एकम दो, दो आठ सोलह, दो से पंद्रह दूना तीस, यहाँ पे दोनों अठारह, फिर तीन पचे पंद्रह, और यहाँ पे तीन तिया नौ, आगे तीन दूना छः, दूना बारह, दूना चौबीस, दूना अड़तालीस। देखिए हो जा रहा है इसे, इतने भी है तो हम आगे बढ़ेंगे नहीं, अब तो नहीं कटेगा। तो तीन दूना छः, छः दूना बारह, बारह दूना चौबीस, चौबीस दूना अड़तालीस, और यहाँ तिरपन, तिरपन में से अड़तालीस घटा कितना हुआ, तो तिरपन में से अड़तालीस घटेगा तो आएगा पाँच आएगा, इसलिए हम क्या कर देंगे डायरेक्टली, तो यहाँ पर देखिए फोर एन स्क्वायर प्लस में लाना, इसलिए प्लस तिरपन एन और माइनस अड़तालीस एन हो जाएगा, और माइनस छः सौ छत्तीस बराबर जीरो। अब देखिए कॉमन निकालेंगे तो चार है और तिरपन है, कॉमन नहीं निकलेगा, सिर्फ एन कॉमन निकलेगा, दोनों में केवल एन मिल रहा है तो एन निकाल लिया है तो फोर एन ही बचेगा, प्लस तिरपन ही बच गया। यहाँ देखिए चार बचना है तो कंफर्म है कि बारह कॉमन निकलेगा। देखिए क्या होता है, जितना यहाँ रहता है कोष्ट में यहाँ भी बचेगा, तो चार कॉमन मतलब चार ऐसा कोष्ट में बचेगा तो बारह कॉमन निकल जाएगा। तो बारह कॉमन निकाले तो बरचौ अड़तालीस चार यानी बारह से इसमें भाग देंगे तो तिरपन ही होगा। आप लोग देख लीजिएगा, याद रखिएगा सरल मतलब साधारण नियम है, जितना यहाँ रहता है कोष्ट में यहाँ भी उतना ही रहता है। तो यहाँ चार एन है तो यहाँ भी चार एन आना चाहिए, तो टोटल यहाँ अड़तालीस है तो चार से भाग दिया अड़तालीस में तो कितना बार में कटा, बारह बार में, तो बारह बाहर निकाल लिए। तो देख लेंगे बाहर निकाले जब तो चार बच गया, अब बारह से छः सौ छत्तीस भाग देंगे तो बारह पच्चीस साठ हासिल तीन, अब बारह तीन छत्तीस तिरपन बच गए, यानी जितना यहाँ होता है वहाँ इतना आना चाहिए, इसलिए इसके अनुसार हम आसानी से ऐसे कॉमन निकाल सकते हैं। अब देखिए यहाँ भी जितना उतना यहाँ भी, तो इस दोनों में से, और देखिए यहाँ माइनस था तो कॉमन निकाला तो माइनस तो यहाँ प्लस हो गया, अब हम बताएँ कि यहाँ भी इतना, यहाँ भी इतना है, दोनों जगह सेम है, इसलिए उसको हम कॉमन निकाल लिए तो यहाँ बच गया एन बच गया, यहाँ माइनस बारह बचा। अब देखिए हम बताए हैं बार बार कि जो माइनस वाला होता है वही प्लस में हो जाता है, तो एन माइनस बारह बराबर जीरो, इधर आया तो एन बराबर प्लस बारह। हम बार बार बताए हैं कि कभी भी जो होता है इसका मान हमेशा, यानी कि एन पदों की संख्या हमेशा क्या होता है, पदों की संख्या, पदों की संख्या हमेशा हमेशा धनात्मक प्राकृत संख्या होती है, यानी धनात्मक या प्राकृत संख्या होती है। प्राकृतिक संख्या यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ जितना भी हो वही होती है। इसलिए अतः हमारा क्या होगा, अतः जो है एन बराबर क्या होगा, बारह, यानी पदों की संख्या क्या होगा, बारह होगा। तो आप लोग इसको अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अब चलिए पांचवा नंबर प्रश्न पे चलते हैं। पांचवा नंबर कह रहा है, इसको भी ध्यान से देखिएगा। देखिए पांचवा नंबर कह रहा है किसी एपी का प्रथम पद पाँच है, अंतिम पद पैंतालीस है और योग चार सौ दिया है, तो पदों की संख्या ज्ञात करें। हम जस्ट इसके पहले जो बताए थे कि जब अंतिम पद दिया रहे तो हम कौन सा सूत्र प्रयोग करते हैं, एस एन बराबर एन बटा टू कोष्ट में ए प्लस एल, तो वही सूत्र यहाँ पे आ गया। देखिए हम कैसे प्रयोग करते हैं। तो सबसे पहले इसका हल जो है कैसे करते हैं, तो जो पहले दिया होता है उसको लिख लेते हैं। तो दिया है, आप लोग जान ही रहे हैं, देख रहे हैं यहाँ पे क्या दिया है। तो एपी का प्रथम पद दिया है, तो प्रथम पद यानी कि ए बराबर कितना दिया है, पाँच दिया है। अंतिम पद, तो अंतिम पद देखेंगे हम क्या है, तो अंतिम पद को हम मानते हैं A N, A N A बोलते हैं चाहे एल बोलते हैं उसी को। तो अंतिमवा पद जो दिया है वह पैंतालीस दिया है और योग दिया है चार सौ दिया है। एस एन बराबर क्या दिया है, चार सौ दिया है। एस एन बराबर चार सौ दिया है, तो पदों की संख्या ज्ञात करना है। पदों की संख्या एस एन, तो वही जो है पदों की संख्या यानी कि एन ज्ञात करना है। पदों की संख्या बोले तो एन ज्ञात करना है। तो एन ज्ञात करना है तो हम जस्ट वही क्वेश्चन जैसे देखिए, इसमें भी हमको एन ज्ञात करना था, इसमें भी जो हमको क्या ज्ञात करना था, एन ज्ञात करना था। तो हम बताए थे कि इसमें जो है अगर एन ज्ञात करना रहता और हमको ए और डी नहीं मालूम रहता, अंतिम पद मालूम रहता, तो कौन सा सूत्र प्रयोग करते हैं, एन बटा टू क्वेश्चन में ए प्लस एल। तो जस्ट वही वाला सूत्र जो उसमें बताए थे प्रयोग करते, तो यहाँ पे जस्ट वही होगा। देखिए हमको सिर्फ एन ज्ञात करना है और यहाँ पे हमको अंतिमवा पद दिया है और प्रथम पद दिया है और अंतिम पद दिया है और एस एन दिया है, तीनों दिया है। तो हम आसानी से यदि हम एस एन का सूत्र प्रयोग करेंगे तो एन ज्ञात हो जाएगा। थोड़ा सा इसमें अब बोलिएगा कि पहले ए एन दिया तो उसका भी प्रयोग कर लेते हैं सूत्र पहले, तो करिएगा तो वह आंसर तो आ जाएगा, लेकिन देखिए क्या हो शॉर्ट नहीं हो लॉन्ग विधि हो जाएगा। इसलिए शॉर्ट बनाने के लिए भी थोड़ा सा प्रयास करना चाहिए, थोड़ा सा माइंड भी लगाना ज़रूरी है। तो प्रश्न से अब देखिए हमारा एस एन दिया है, एस एन बराबर कितना दिया है? चार सौ। तो जस्ट वही सूत्र से प्रयोग करेंगे, जैसे पहले लिखेंगे वही सूत्र से। तो सूत्र एस एन से एस एन बराबर क्या लिखेंगे आपकी बार, तो एन बटा टू कोष्ट में ए प्लस एल लिखेंगे। आप लोग समझ गए होंगे कि हम एस एन बराबर एन बटा टू कोष्ट में ए प्लस एल क्यों लिखे, क्योंकि यहाँ पे एल दिया है, अंतिमवा पद दिया है, इसीलिए एल प्रयोग किए, और उसमें डी दिया था इसलिए two A plus N minus one D वाला प्रयोग किए थे। लेकिन इसमें एल दिया है तो जो दिया रहता है उसके अनुसार हम एस एन का सूत्र प्रयोग करते हैं। समझ गए आप लोग? एस एन का सूत्र में हम एल वाला प्रयोग कब करते हैं, जब अंतिमवा पद दिया रहे तब, और जब नहीं दिया रहे तो हम directly two A plus N minus one D वाला करते हैं। ठीक है, तो देखिए अब एस एन के जगह यह सूत्र है एस एन बराबर एन बटा टू कोष्ट में ए प्लस एल, तो हम एस एन के जगह क्या लिख देंगे, तो एन बटा टू कोष्ट में ए प्लस एल। अब बराबर कितना दिया इधर, तो चार सौ दिया है। एल आप लोग अच्छे से मतलब समझ रहे होंगे, हम समझ रहे हैं कि यहाँ पे देखिए एस एन बराबर चार सौ दिया है। अब एस एन का सूत्र होता है एन बटा टू कोष्ट में ए प्लस एल, तो जहाँ एस एन था उसके जगह इतना हम लिख सकते हैं, तो एस एन का जगह उतना लिख दिया बराबर चार सौ, तो चार सौ। अब देखिए हमारा आसानी से ज्ञात हो जाएगा। एन का मालूम नहीं है मान, तो एन बटा दो कोष्ट में ए के जगह देखिए दिया है, ए के जगह कितना दिया है, तो पाँच दिया है। अब प्लस एल, एल मतलब अंतिमवा पद, अंतिमवा पद कितना दिया है, तो पैंतालीस सौ दिया है, और बराबर चार सौ। अब देखिए एन बटा टू कोष्ट में पैंतालीस और प्लस पाँच यानी पचास हो गया, और यहाँ पे क्या हो गया चार सौ, तो पच्चीस दूना पचास हो गया। अब देखिए क्या होगा, एन पच्चीस गुना में इधर आए तो भाग में, अब पच्चीस से भाग देंगे, पच्चीस से कम पच्चीस, हासिल पंद्रह पच्चीस छः का डेढ़ सौ, यानी कि एन बराबर क्या होगा सोलह, यानी कि पदों की संख्या जो होगा सोलह हो जाएगा। अतः अतः क्या हो जाएगा, अतः पदों की संख्या क्या हुआ मेरा सोलह हुआ। आप लोग समझ गए इसको कैसे ज्ञात किए, इस प्रकार बना सकते हैं। ठीक है, अब चलिए छठा नंबर प्रश्न पे चलते हैं। देखिए छठा नंबर प्रश्न अब कह रहा है किसी एपी के प्रथम और अंतिम पद क्रमशः दिया है कितना, सत्रह और साढ़े तीन सौ दिया है। यदि सार्व अंतर नौ है तो इसमें कितने पद हैं और इनका योग क्या है। तो देखिए इसमें क्या दिया और क्या निकालना वो सबसे पहले लिख लेते हैं। तो पहले जो है हम लिखते हैं जो दिया है, तो दिया है आप लोग अच्छे समझ अच्छी तरह से समझ रहे हैं कि एपी के प्रथम और अंतिम पद क्रमशः दिया है। तो क्रमशः जब भी देता है तो प्रथम पद ए हो गया पहला वाला और अंतिम पद साढ़े तीन सौ। क्रमशः मतलब प्रथम जो बोला तो प्रथम बोला, और उसके बाद अंतिम जो बोला वो अंतिम बोला। तो देखिए प्रथम जो है पद कितना है? तो प्रथम पद, तो प्रथम पद को ही बोलते हैं ए से सूचित करते हैं। तो यह कितना दिया है? तो पहले यह बोला है, इसलिए पहल का कौन है? सत्रह अक्षर, इसलिए सत्रह हुआ। और फिर उसके बाद अंतिम पद बोला है, अंतिम पद, तो अंतिम पद को हम क्या से सूचित करते हैं? ए एन या एल से सूचित करते हैं, दोनों में से किसी एक को लिख सकते हैं। तो बराबर कितना दिया? साढ़े तीन सौ दिया। तो इसका सार्व अंतर भी दिया है, यदि सार्व अंतर कितना दिया है? नौ दिया है। सार्व अंतर नौ दिया है, तो इसमें कितने पद हैं, यानी हमको ज्ञात क्या करना है? एन ज्ञात करना है। पदों की संख्या को सूचित क्या करते हैं? एन से सूचित करते हैं। योग बोल रहा है, इसका इनका योग क्या है? इनका योग क्या है? तो एन योग का क्या होता है? एस एन होता है। तो यह दोनों ज्ञात करना है, एक तो एन ज्ञात करना है और एक तो एस एन ज्ञात करना है। तो देखिए जो जो ज्ञात करना है उसको हम उस कैसे करेंगे। तो सबसे पहले देखिए हमको एन ज्ञात करना है। तो यदि हम इसका सूत्र प्रयोग कर चल के चलेंगे तो एस एन भी ना मालूम है ना एन मालूम है, तो इससे हमको दोनों का मान नहीं ज्ञात हो पाएगा। तो हम बार बार बताते हैं, पहले जो दिया रहता है तो उसमें सूत्र मालूम हो तो उसका पहले लिख लेते हैं। तो हमको ए दिया है और ए एन दिया है, तो ए का तो सूत्र नहीं होता लेकिन ए एन का सूत्र होता है। तो अब देखिए हम क्या करेंगे। तो प्रश्न से, प्रश्न में क्या दिया, एन बराबर जो दिया है वो साढ़े तीन सौ दिया है, तो एन का सूत्र होता है, तो सूत्र से तो एन बराबर क्या होता है? A plus N minus one into D होता है। आप लोग यह जानते हैं अच्छी तरह से। तो हम एन के जगह कितना लिख देंगे? इतना लिख देंगे। तो एन के जगह A plus N minus one into D लिख दिए, अब बराबर कितना? साढ़े तीन सौ लिख दिए। अब देखिए हम ये सूत्र प्रयोग क्यों, क्योंकि हमको देखिए यहाँ पे ए मालूम है और डी मालूम है, तो एन आसानी से ज्ञात हो जाएगा। तो कम से कम इस दोनों में जो है या तो एस एन ज्ञात होना चाहिए या तो एन ज्ञात रहना चाहिए। इसीलिए हमको इसमें क्या किया, सबसे पहले एन का प्रयोग किया सूत्र। तो ए के जगह देखिए दिया है, ए के जगह सत्रह दिया है, plus N minus one into D, D के जगह दिया है कितना? नौ दिया है, अब बराबर साढ़े तीन सौ दिया है। अब देखिए हम क्या करेंगे यहाँ पे, तो सत्रह इधर था, इधर आया तो माइनस में हो गया, तो यहाँ पे क्या बच गया? एन माइनस वन इंटू नौ, अब प्लस सत्रह इधर आया तो माइनस सत्रह। तो अब क्या होगा, एन माइनस वन यहाँ पे साढ़े तीन, दस में सात घटा तीन, चार में से घटा तीन, और यहाँ पे तीन, तीन सौ तैंतीस ही रह गया। अब देखिए यह जो है नौ से भाग देंगे तो कट जाएगा, तो नौ तिया सत्ताईस हासिल छः तैंतीस है तो इसलिए नौ सत्ते तिरसठ, यानी एन देखिए एन माइनस वन बराबर सैंतीस, इधर माइनस वन इधर आए तो प्लस वन, तो यानी कितना हो गया एन बराबर कितना आ गया? अड़तीस आ गया। एन बराबर जब अड़तीस आ गया तो एक तो हमारा ज्ञात हो गया, एन ज्ञात हो गया, अब एस एन ज्ञात करना है, तो अब आसानी से ज्ञात कर लेंगे। तो एस एन का सूत्र आप लोग जानते हैं, सूत्र से एस एन का क्या होता है? तो एन बटा टू कोष्ट में ए प्लस एल होता है। हम देखिए यहाँ पे two A plus N minus one D भी सूत्र प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन हम देख रहे हैं कि अंतिम पद जब दिया रहता है तो हम डायरेक्टली जो है आंख बंद करके हम अंतिम पद वाला सूत्र प्रयोग करते हैं, यानी कि एन बटा टू कोष्ट में ए प्लस अंतिम पद। अब देखिए हम क्या करेंगे यहाँ पे एस एन एस एन का जगह कितना दिया है नहीं मालूम, एस एन तो हमको निकालना ही है। एस एन जब निकालना है तो बराबर एन, एन के जगह कितना दिया है, एन के जगह मेरा निकला है अड़तीस, अब बटा में दो, अब कोष्ट में प्रथम पद, प्रथम पद के जगह देखिए दिया है कितना, सत्रह दिया है। अब प्लस अंतिम पद, तो अंतिम पद के जगह जो दिया है वह दिया है कितना, साढ़े तीन सौ, तो साढ़े तीन सौ लिख दिए। अब देखो उन्नीस दूना अड़तीस कट गया, तो मेरा हुआ एस एन, एस एन बराबर देखिए अब उन्नीस गुने साढ़े तीन सौ गुने सत्रह, तो तीन सौ सड़सठ हो गया। अब इसको गुना कर देंगे, उन्नीस से तैंतीस से हासिल तेरह, उन्नीस छक चौदह से। अब देखिए क्या तो एक सौ चौदह हासिल तेरह, एक सौ सत्ताईस हुआ, एक सौ सत्ताईस के साथ हासिल बारह, उन्नीस तिया संतावन और बारह उनहत्तर। तो मेरा एस एन कितना आ गया, तो वह एस एन जो हुआ उनहत्तर सौ तैंतीस आया और एन बराबर कितना आया, अड़तीस आया। अतः मेरा आंसर हो गया। तो ठीक है स्टूडेंट्स, ये जो है आप लोग अच्छे तरह समझ गए होंगे आशा करते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अब जो है इसका नेक्स्ट प्रश्न जो है, यानी कि सात आठ जो है आगे टोटल जितना भी प्रश्न है उसका आगे वाले वीडियो में लेकर आएंगे। यदि आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों के पास खास करके शेयर करें। और हम बार बार बोलते हैं इसको अपना जो है जो पढ़ते हैं उसको आप जो है अपना नोट्स बना लें ताकि परीक्षा के समय जो है हेल्पफुल रहे। तो ठीक है, आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।